Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ICAR Indian Agriculture Research Institute की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके असिस्टेंट पोस्ट के लिए जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये फॉर्म है वो 7 मई 2022 को स्टार्ट हो जाएंगे सुबह 10 बजे, और जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट होगा फॉर्म अप्लाई करने का जो प्रोसेस है उसका वीडियो आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा, जिससे आप स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोसेस को चेक कर पाएंगे, क्या क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है फॉर्म को अप्लाई करते समय। साथ में इसकी जो जानकारी है आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जा सकते हैं Jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर भी आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। और बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इसके रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन से रिलेटेड। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ICAR Indian agriculture research की ये यहाँ पर नोटिफिकेशन है, जो कि फ्रेंड्स 7 मई 2022 को आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पर friends competitive examination for recruitment to the post of assistant at the ICAR headquarter और उसके रिसर्च इंस्टीट्यूट में यहाँ पर जो वैकेंसी है वो जारी की गई है। यहाँ पर जो वैकेंसी है इसमें फ्रेंड्स आपका जो देखिए पे लेवल है वो 6 का रहेगा, 7 सीपीसी पे मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग। और ये फ्रेंड्स आपके आईसीआर रिसर्च इंस्टीट्यूट के लिए है और आईसीआर हेडक्वार्टर्स के लिए पे लेवल आपका 7 का रहेगा, 7 सीपीसी पे मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं तो यहाँ पर देखिए 7 मई 2022 सुबह 10 बजे आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। 1 जून 2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है ऑनलाइन फीस पे करने की वो 1 जून 2022 रहेगी। करेक्शन विंडो जो है वो ओपन होगी, अगर कोई गलती हो जाती है आप उसे सही कर सकते हैं 5 जून 2022 से 7 जून 2022 तक। इसके अलावा जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन सीबीटी आपका जो प्री एग्जाम होगा ये आपके लास्ट वीक ऑफ जून 2022 में कंडक्ट किया जा सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स जो आपका मेन एग्जामिनेशन या स्किल टेस्ट होगा इसके बारे में बाद में जानकारी प्रोवाइड की जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज दी गई हैं, जिसमें फ्रेंड्स आईसीआर हेडक्वार्टर में आपकी 71 वैकेंसीज हैं और आईसीआर इंस्टीट्यूशन में आपकी 391 पोस्ट हैं। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस या फिर पीएच कैंडिडेट के लिए डिवाइड कर कर आपको वैकेंसीज यहाँ पर बताई गई हैं। अब फ्रेंड्स एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर बात कर रही तो बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में आपने बैचलर डिग्री आपने ली हुई है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर सर्विंग कैंडिडेट से रिलेटेड आपको यहाँ पर कुछ गाइडलाइन दी गई है। एग्जामिनेशन सिटी से यार बताया गया है, तो एग्जामिनेशन सिटी की जो लिस्ट है वो फ्रेंड्स नोटिफिकेशन में आपको जारी की गई है एनेक्सर 2 में, जो फ्रेंड्स प्री एग्जामिनेशन के लिए रहेगी। मेन एग्जामिनेशन के लिए आपके जो सेंटर्स रहेंगे वो दिल्ली एनसीआर, कोलकाता, गुवाहाटी, पटना, लखनऊ, हैदराबाद, बेंगलुरु और मुंबई, ये आपके यहाँ पर सेंटर्स रहेंगे मेन एग्जामिनेशन के लिए।
इसके बाद फ्रेंड्स एज लिमिट की अगर बात करें तो मिनिमम जो एज है वो 20 साल रहेगी, मैक्सिमम जो एज है वो 30 साल रहेगी और ये 1 जून 2022 को आपकी काउंट की जाएगी, मतलब क्लोजिंग डेट पर। अगर आप सर्विंग रेगुलर एम्प्लॉई हैं तो आपकी जो एज है वो 45 ईयर्स आपकी यहाँ पर काउंट होने वाली है। रिजर्व कैंडिडेट अगर आप हैं तो आपको अपर एज में यहाँ पर छूट मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपके जो कैंडिडेट हैं, S C S T candidate हैं या ओबीसी कैंडिडेट हैं, उनके फ्रेंड्स सर्टिफिकेट से रिलेटेड जानकारी दी गई है। ओबीसी का जो एनसीएल सर्टिफिकेट है ये 1 जून 2021 के बाद का होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बनवा सकते हैं। इसके बाद ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी आपका 1 जून 2022 के बाद का होना चाहिए, फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 का। इसके बाद फ्रेंड्स पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो आपको उससे रिलेटेड भी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, जिसकी गाइडलाइन आपको दी गई है। एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए टोटल जो फीस है वो बारह सौ रुपये रहेगी। वुमेन कैंडिडेट हैं, एससी एसटी कैंडिडेट हैं, पीएच कैंडिडेट हैं तो उनके लिए पाँच सौ रुपये फीस आपकी यहाँ पर रहती है। फीस आप ऑनलाइन मोड में यहाँ पर जमा करवाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म फ्रेंड्स आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से फिल कर सकते हैं। जैसा मैंने कहा फॉर्म अप्लाई का जो प्रोसेस है वो आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है। तो मेन एग्जाम जो है उसमें टेन टाइम्स कैंडिडेट को बुलाया जाएगा और ये फ्रेंड्स प्री एग्जाम आपको क्लियर करना होगा, उसके बाद ही आपका मेन एग्जाम होगा और इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो सीपीटी है वो आपका कंप्लीट होने वाला है। कैसे आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में स्टेप आपको दिए गए हैं। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन आपको करना है, फॉर्म को फिल करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको फीस को पे करना है। तो इसकी जानकारी आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर कैसे कैसे आपको अपलोड करने हैं उसकी जानकारी आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे आना होगा, जहां पर फ्रेंड्स सबसे पहले आपको एनेक्सर वन दिया गया है, जहां पर इंस्टीट्यूट वाइज वैकेंसीज आपको दी गई हैं असिस्टेंट पोस्ट के लिए। तो आप यहां पर इंस्टीट्यूट वाइज वैकेंसीज को चेक कर सकते हैं, कितनी कितनी वैकेंसीज किस इंस्टीट्यूशन में है और कौन सी कैटेगरी में है, वो जानकारी आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है। तो 95 टोटल आपको यहाँ पर जो क्वार्टर्स दिए गए हैं, जो कि आपको इंस्टीट्यूशन दिए गए हैं और वैकेंसीज की डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिया गया है आपके प्री एग्जाम सेंटर्स, तो ऑल इंडिया आपको सेंटर्स मिल जाएंगे। स्टेट वाइज सेंटर्स की लिस्ट आपको यहाँ पर दी गई है, आप यहाँ पर स्टेट वाइज सेंटर्स को चेक कर सकते हैं, किस स्टेट से आप अप्लाई करना चाहते हैं और कहाँ पर अपना एग्जाम सेंटर आप लेना चाहते हैं, उसकी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। टोटल 93 आपको सेंटर्स की लिस्ट मिलती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में कि आपका जो ICAR assistant grade examination 2022 है इसमें आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर प्री और मेन एग्जाम होने वाला है। तो प्री एग्जाम जो होगा इसमें आपके चार सेक्शन डिवाइड कर कर आपको बताए गए हैं। सबसे पहले है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसमें देखिए 25 क्वेश्चन आपके होंगे 50 मार्क्स के, और यहाँ पर फ्रेंड्स जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन होंगे 50 मार्क्स के, क्वांट एप्टीट्यूड के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के आपके रहेंगे। अगर ओवरऑल बात करें तो देखिए 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पर रहते हैं और 200 मार्क्स का आपका पेपर होगा, मतलब एक क्वेश्चन 2 नंबर का आपका हो गया। ओवरऑल समय आपको एक घंटे का मिलेगा।
इसमें पास आउट कैंडिडेट को बुलाया जाएगा मेन एग्जामिनेशन के लिए। मेन एग्जामिनेशन में देखिए दो पेपर है, पेपर वन एंड पेपर टू। अब पेपर वन जो है वो है आपके क्वांटिटेटिव एबिलिटीज़ का, ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है, पचास क्वेश्चन होंगे हंड्रेड मार्क्स के। इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन के हंड्रेड क्वेश्चन होंगे आपके यहाँ पर हंड्रेड मार्क्स के, और दो घंटे का समय आपको यहाँ पर मिलता है। इसके बाद फ्रेंड्स पेपर टू जो होगा वो साथ में ही होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, इंग्लिश या हिंदी जो भी आप चूज करना चाहें वो आप कर सकते हैं। अब डिस्क्रिप्टिव पेपर में देखिए writing of essay, precis, letter और एप्लीकेशन राइटिंग आपकी हो सकती है। इसमें फ्रेंड्स आपके हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा और एक घंटे का ड्यूरेशन आपको यहाँ पर मिलेगा। अब जो प्री और मेन एग्जामिनेशन है, मेन एग्जामिनेशन में पेपर फर्स्ट जो है वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, मीन्स मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको ये अवेलेबल रहेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जो पेपर टू होगा वो फ्रेंड्स आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर रहेगा। अब बात करें प्री एग्जाम की तो वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रहेगी और नेगेटिव मार्किंग फ्रेंड्स आपके पेपर वन में जो मेन एग्जामिनेशन है जो कि आपके क्वांट और इंग्लिश लैंग्वेज का है, इसमें भी आपकी वन थर्ड की ही नेगेटिव मार्किंग रहती है। पेपर टू जो है मेन एग्जामिनेशन का वो फ्रेंड्स आप इंग्लिश या हिंदी जो भी लैंग्वेज चूज करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका है स्किल टेस्ट का। तो computer proficiency test mean CPT आपका होगा, जिसमें आपके तीन मॉडल्स होंगे, वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और जनरेशन ऑफ स्लाइड्स आपको बनाना होगा और पंद्रह मिनट का ड्यूरेशन आपको यहाँ पर मिलेगा। और ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो मॉड्यूल है वो एक के बाद एक आपके यहाँ पर कंडक्ट किए जाएंगे, तीनों ही मॉड्यूल आपको यहाँ पर कंडक्ट करने होंगे और ये स्किल टेस्ट भी आपको यहाँ पर कंप्लीट क्लियर करना होगा। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो प्री एग्जाम है, इसके बाद जो मेन एग्जाम है और आपका जो स्किल टेस्ट है या फिर सीपीटी है, इसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा, सिलेबस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सिलेबस है सबसे पहले प्री एग्जामिनेशन के लिए। तो पहला जो टॉपिक है वो है आपके जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का। अब ये फ्रेंड्स आपकी verbal and non verbal type के सारे क्वेश्चंस होंगे। तो अगर आप रीजनिंग अगर आपने पढ़ी हुई है, जनरल इंटेलिजेंस पढ़ी हुई है, तो आप देख सकते हैं सारे के सारे जो टॉपिक्स हैं आपके वो यहाँ पर कवर होते हैं, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं एनालॉजी से रिलेटेड, सिमिलरिटीज से रिलेटेड, डिफरेंसेज, स्पेस विजुअलाइजेशन या फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, अर्थमेटिक नंबर सीरीज आपकी आएंगी, नॉन वर्बल सीरीज होंगी, कोडिंग एंड डिकोडिंग आपके यहाँ पर टॉपिक्स होंगे। इसके अलावा देखिए आपको word building, coding and decoding, numerical operation, symbolic operation, इसके अलावा स्पेस ओरिएंटेशन, इसके अलावा वेन डायग्राम, यहाँ पर ड्राइंग इन्फ्रेंसेस या फिर क्लासिफिकेशन ऑफ सेंटर कोड्स या रोल नंबर या फिर स्मॉल एंड कैपिटल लेटर्स, ये आपके यहाँ पर जो पूरा रीजनिंग का टॉपिक है वो यहाँ पर कवर किया जाएगा। जनरल अवेयरनेस की अगर यहाँ पर बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो टेस्ट है वो आपके यहाँ पर इंडिया और उसकी नाइबरिंग कंट्री से रिलेटेड, स्पेशली यहाँ पर history, culture, geography, economy, science और जनरल पॉलिसी और साइंटिफिक रिसर्च से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके यहाँ पर बनेंगे। क्वांट में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फिर से दोबारा सारा का सारा टॉपिक यहाँ पर कवर किए गए हैं। आप यहाँ पर इसका जो सिलेबस है वो देख सकते हैं, कितना बड़ा सिलेबस यहाँ पर इन्होंने जारी किया है। जैसे होल नंबर्स है, डेसिमल है, फ्रैक्शन है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, time and distance, ग्राफ से रिलेटेड भी, ट्राइंगल से रिलेटेड भी, सर्किल या फिर राइट प्रिज्म से related, cone, right circular cylinder, spheres, hemispheres, rectangle, तो सारे क्वेश्चंस आपके यहाँ पर कवर किए जाएंगे क्वांट में। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में फ्रेंड्स आपकी जो इंग्लिश की एबिलिटी है अंडरस्टैंड करने की, उसे समझने की, कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड जो कि राइटिंग एबिलिटी होगी वो आपकी चेक की जाएगी। और ये फ्रेंड्स ग्रेजुएशन लेवल का आपका यहाँ पर होने वाला है। पार्ट सी जो है वो टेंथ स्टैंडर्ड लेवल का रहेगा जो कि आपका क्वांट है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको दिया गया है मेन एग्जामिनेशन का सिलेबस। तो यहाँ पर भी क्वांट और इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड आपको यहाँ पर पूरे के पूरे टॉपिक दिए गए हैं जो कि मेन एग्जामिनेशन में आपके यहाँ पर कंडक्ट किए जाएंगे, जो कि आप रीड आउट कर सकते हैं। पेपर टू की अगर बात करें तो राइटिंग का स्किल रहेगा, essay writing, precis writing, letter writing, application form writing, ये फ्रेंड ग्रेजुएशन लेवल का आपका रहेगा, जिसकी जानकारी आपको इस सेक्शन में दी गई है। इसके बाद आपको दिए गए हैं S C S T format, O B C format, E W S format, जो कि आप यहाँ चेक कर सकते हैं। इस तरह के फॉर्मेट आपके पास होने चाहिए जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपके पास ये नहीं है तो आप बनवा सकते हैं। टाइम और डेट आपको बताया गया है कब के बाद के ये आपके इशू होने चाहिए, जो कि आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर कोशिश की है आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करने के लिए, जहाँ पर फ्रेंड्स जो वैकेंसी है आई सी ए आर में, IARI में फ्रेंड्स असिस्टेंट पोस्ट के लिए जारी की गई है। बाकी की जानकारी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.